Hello everyone, welcome to the Fireshark. तो गाइज़ इस वीडियो में हम EtherChannel का कॉन्सेप्ट देखेंगे। तो EtherChannel में क्या होता है गाइज़, EtherChannel में ये होता है कि जो हमारे मल्टीपल links हम लेते हैं, जो हमारे redundancy लेते हैं links के अंदर, उनको हम क्या करते हैं, उनको हम लॉजिकल एक ही लिंक में हम क-, क्या कर देते हैं, बना देते हैं। मतलब एक ही logical link बना देते हैं मल्टीपल links का। और यहाँ पे हमारे EtherChannel के लिए कॉन्सेप्ट हमारे, अ, दो प्रोटोकॉल होते हैं, ठीक है। एक हमारा PAgP होता है जो कि हमारा सिस्को प्रिपरेटरी प्रोटोकॉल होता है, और अनदर वन हमारा होता है LACP, ठीक है। ये होता है लिंक एग्रीगेशन कंट्रोल प्रोटोकॉल, और हमारा PAgP क्या था, पोर्ट एग्रीगेशन प्रोटोकॉल था, ठीक है। ये हमारे, अ, प्रोटोकॉल होते हैं। और जैसे हम देख रहे थे स्पैनिंग ट्री का हमने देखा था, स्पैनिंग ट्री में क्या हो रहा था, अम, जैसे जो भी redundancy आ रही थी उससे लूप अक्कर हो रहा था। तो स्पैनिंग ट्री क्या कर रहा था, तो जो भी, अ, जो भी हमारा एक, अ, क्या था, हमारा, अ, अल्टरनेटिव जो पोर्ट था, अल्टरनेटिव कह सकते हैं, या फिर जो भी हमारा एक रिडंडेंट पोर्ट था, उ-, जहाँ पे, अ, उसको क्या कर रहे थे, उसको ब्लॉक कर रहे थे ताकि जो लूप अक्कर ना हो। स्पैनिंग ट्री से ये हो रहा था, तो लूप प्रिवेंशन के लिए हो रहा था। बट हमको क्या चाहिए, अब देखो वो ठीक है, हमने तो redundancy इसीलिए बनाई थी ना ताकि हम अपने लोड को बैलेंस कर पाएँ, हम ट्रैफिक को हर एक लिंक से सेंड कर पाएँ। बट अगर स्पैनिंग ट्री की वजह से वो ब्लॉक हो रहा है तो हमको तो वैसे हमको चाहिए नहीं था, हम तो redundancy इसलिए बनाई थी। तो यहाँ वहाँ पे लूप तो प्रिवेंट हो गया स्पैनिंग ट्री की हेल्प से, बट हमको क्या चाहिए था, हमको लोड बैलेंस करना था, हमको स्पीड, अ, इन्हेंस करनी थी सो हमारे ट्रैफिक की। तो इसलिए हम क्या यूज़ करते हैं, EtherChannel हम यूज़ करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं किस तरीके से करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ लेंगे दो स्विच, मैं दो switches के ऊपर आपको दिखाऊंगी इसको, और हम इनको मल्टीपल लिंक से कनेक्ट करेंगे। गाइज यहाँ पे मैंने टोटल फोर यहाँ पे लिंक ले लिया, फोर रिडंडेंट लिंक ले लिया, और ये यहाँ पे, अ, अप होने में थोड़ा सा टाइम लगाएंगे, ठीक है। तो इतने में हम देख लेते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे चलते हैं, ये थोड़ा हम वेट करते हैं इनका ग्रीन होने का, यानी अप होने का हम वेट कर लेते हैं। उससे पहले मैं आपको शो कर देती हूँ शो स्पैनिंग ट्री, ठीक है। हम यहाँ देख लेते हैं हमारे चार यहाँ पे इंटरफेस हैं, वन टू थ्री एंड फोर, ठीक है। एक को हमारा दो यहाँ पे हमारे ब्लॉकिंग पोर्ट चल रहे हैं, नहीं सॉरी तीन यहाँ पे हमारे ब्लॉकिंग पोर्ट चल रहे हैं, एक हमारा रूट है, ठीक है, और बाकी यहाँ पे तीन यहाँ पे ब्लॉक कर रखे हैं, ठीक है। तो ये स्पैनिंग ट्री ने यहाँ पे कर दिया है, ठीक है। स्पैनिंग ट्री ने क्या करा है, एक ही पोर्ट को जो कि रूट हमारा फॉरवर्डिंग स्टेट में है, बाकी तीन को इसने ब्लॉक कर रखा है, ठीक है। तो देखो हमको तो ऐसा, हम redundancy तो इसी वजह से क्रिएट कर रहे हैं ताकि हम तीनों लिंक का यूज़ कर पाएँ, बट स्पैनिंग ट्री यहाँ पे क्या कर रहा है, तो देखो यहाँ पे भी हम चेक करते हैं, सॉरी यहीं पे हमको चेक करना है शो स्पैनिंग। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे बाकी देखो इस पे सारे डेजिग्नेटेड और फॉरवर्ड स्टेट में है, फॉरवर्डिंग स्टेट में है, बट हमारा जो रूट ब्रिज है उस पे हमारे तीन ऐसे पोर्ट हैं जो कि ब्लॉक कर रखे हैं, ठीक है। स्पैनिंग ट्री ने सिर्फ एक ही ऐसा पोर्ट है जो कि फॉरवर्डिंग स्टेट में है, ठीक है। तो ये तो हमको चाहिए नहीं, ठीक है, ये हमारी प्रॉब्लम हो गई। हमको तो redundancy चाहिए थी ताकि हम ट्रैफिक तीनों लिंक से एक साथ भेज सकें, ठीक है, ताकि हमारी स्पीड इनहेंस हो, ताकि हमारा लोड बैलेंस हो जाए। तो इसके लिए अब हम करेंगे क्या, हम इन चारों लिंक को, ठीक है, जो हमारे मल्टीपल हम लिंक ले रहे हैं, इनको एक ही लॉजिकल इंटरफेस में बदल देंगे, ठीक है। मतलब इंटरफेस तो मतलब स्पैनिंग ट्री के लिए क्या हो जाएगा, वो एक ही इंटरफेस हो जाएगा, हम्म। और अगर स्पैनिंग ट्री के लिए वो एक इंटरफेस हो गया तो ब्लॉक कोई होगा नहीं, बट एक्चुअल में तो वो चारों ही इंटरफेस है और जो ट्रैफिक जाएगा वो चारों इंटरफेस से जाएगा, बट वो लॉजिकली एक इंटरफेस बन जाएगा, मतलब ये चारों लिंक का यहाँ पे ग्रुप बन जाएगा। और ज़रूरी नहीं है गाइस कि यहाँ पे मैंने चार लिंक ले तो आप चार ही लो, टोटल यहाँ पे आई थिंक हम एट तक ले सकते हैं, मैक्सिमम एट नंबर है जितना मुझे याद है, ठीक है। तो उतने हम लिंक ले सकते हैं, हमारे सॉरी रिडंडेंट लिंक ले सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं हम किस तरीके से करेंगे अब यहाँ पे, सॉरी ओ कॉन्फ टी, और अब मैं यहाँ पे करूँगी इंट रेंज, हमारी रेंज है फास्ट ईथरनेट ज़ीरो ज़ीरो से हमारी वन से लेकर फोर तक है, ठीक है, वन से लेकर फोर तक हमारी रेंज है। और सबसे पहले तो हम इसके अंदर क्या कर देंगे, स्विच पोर्ट और हमको क्या करना है, इसको ट्रंक बनाना है, इसको मोड को क्या बनाना है, ट्रंक। सबसे पहले तो हमने ये काम करा, ट्रंक हमने बना दिया। और एक और हम यहाँ पे काम कर लेते हैं, क्या, स्विच पोर्ट ट्रंक अलाउड, और किसके लिए, वीलैन, मैं यहाँ पे ऑल के लिए कर रही हूँ, ठीक है। तो हम इसको करते हैं यहाँ से एक बार एग्जिट, और एक साथ ही एक काम और कर लेते हैं, वो क्या, अब देखो EtherChannel वाला कॉन्सेप्ट हमें मैं यहाँ पे लाने वाली हूँ। उसके अंदर क्या रहेगा, उससे पहले मैं एक बार एग्जिट करके आपको शो स्पैनिंग ट्री करके दिखा दूँ। शो स्पैनिंग ट्री, तो यहाँ पे देखो अभी भी स्टिल क्या है, एक ही यहाँ पे फॉरवर्डिंग स्टेट में है, ठीक है। हमने ट्रंक करा, बट अब हम क्या करते हैं यहाँ पे ईथर सॉरी Etherchannel का यहाँ पे कॉन्सेप्ट लाते हैं। उसके अंदर हम क्या करेंगे, इंट रेंज फास्ट ईथरनेट और सॉरी यहाँ पे हमारी रेंज क्या रहेगी, ज़ीरो वन टू फोर, ठीक है। और अब हमको क्या करना है, अपने Etherchannel का यहाँ पे कॉन्सेप्ट लाना है, चैनल, और यहाँ पे हमको ग्रुप बनाना है और क्वेश्चन मार्क करते हैं, ठीक है। हम वन टू सिक्स यहाँ पे ग्रुप नंबर दे सकते हैं, मैं यहाँ पे देती हूँ फोर नंबर, ठीक है, सॉरी, और क्वेश्चन मार्क भी हमको साथ में ही करना है। सो, यहाँ पे हमको मोड डालना है, मोड हमारा कौन सा रहेगा, मोड यहाँ पे करते हैं, और यहाँ पे देखो ये इतने सारे मोड है हमारे, ठीक है। तो हमें हमें यहाँ पे क्या करना है, अपना मोड चूज़ करना है। मैं यहाँ चूज़ करती हूँ डिज़ायरेबल, क्योंकि डिज़ायरेबल ऐसा मोड होता है जिसके साथ वाला जो नेबर होगा वो अपने आप ही ट्रंक मोड में चला जाएगा, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे ये मैंने अपडेट कर दिया है। अब अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट स्विच की तरफ। यहाँ पे भी ये अपडेटेड इंफॉर्मेशन आ चुकी है। और अब यहाँ पे भी मैं क्या करती हूँ, int range fast ethernet zero by one four, यहाँ वन से फोर मैंने लिया, ठीक है। और स्विच पोर्ट मोड, वैसे तो ये ट्रंक हो ही गया होगा, ठीक है, फिर भी हम कर लेते हैं क्योंकि हमने स्विच पोर्ट मोड ट्रंक हमने पहले वाला जो स्विच है उस पर कर ही दिया था। और उसके अगर ट्रंक मोड कर देते हैं तो आ, कोई भी नेबर वाला हो तो अपने आप ही ट्रंक में हो जाता है, फिर भी हम कर देते हैं स्विच पोर्ट ट्रंक अलाउड और यहाँ पे हम कर देते हैं वीलैन ऑल, ये कर दिया। और अब हम करते हैं इसे एग्जिट और फिर से हम लेते हैं अपनी int range fast ethernet zero by one से फोर। और अब हम करेंगे क्या, अब अपने Etherchannel का कॉन्सेप्ट ला रहे हैं, चैनल और साथ में ग्रुप, ग्रुप नंबर आएगा फोर, देन मोड। हम देखो मोड हमने जो बाजू वाला स्विच है उस पर हम डिज़ायरेबल दे रखा है, तो हम यहाँ पे ऑटो दे सकते हैं, तो ये अपने आप ही ट्रंक में हो जाएगा, हमको कोई चिंता की बात नहीं है। जस्ट मैं यहाँ पे एंटर करती हूँ और यहाँ पे ये हो गया है, ठीक है। तो अभी ये थोड़ा ग्रीन होने में टाइम लेगा, उससे पहले मैं आपको क्या दिखा देती हूँ। ग्रीन होने से पहले एक बार सारे डाउन हो गए हैं, ठीक है। तो शो स्पैनिंग ट्री, देखो गाइस अब यहाँ पे देखो इंटरफेस यहाँ पे सिर्फ एक ही दिखा रहा है, ठीक है। ये लिसनिंग स्टेट में चल रहा है अभी, ठीक है। आ, तो डेजिग्नेटेड पोर्ट बन गया है, सिर्फ एक ही यहाँ पे इंटरफेस दिखा रहा है, पहले चार दिखा रहा था, ठीक है। तो यहाँ पे एक और चीज़ हम यहाँ चेक कर सकते हैं, Etherchannel हमारी समरी होती है, ठीक है, उसको भी हम यहाँ पे देख सकते हैं। शो Etherchannel और क्वेश्चन मार्क मैं यहाँ कर देती हूँ। एक समरी है, पोर्ट चैनल, लोड बैलेंस, ये सारी चीज़ें देख सकते हैं, ठीक है। पहले तो मैं समरी देखती हूँ, समरी। तो गाइज यहाँ पे देखो zero by one fast ethernet zero by one, zero by two, zero by three and four, ये सारे के सारे एक ही इंटरफेस बन गए हैं। यहाँ पे प्रोटोकॉल कौन सा चल रहा है, पी पी ए जी पी, ठीक है, पोर्ट एग्रीगेशन प्रोटोकॉल। और ये जो प्रोटोकॉल होता है Cisco प्रोप्राइटरी होता है, ठीक है। और जो हमारा एल ए सी पी होता है वो कौन सा होता है, वो हमारा स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल होता है, ओपन स्टैंडर्ड होता है वो। तो इस तरीके से हम देख सकते हैं। और, और भी चेक करते हैं हम, इसको मैं हटाती हूँ और क्वेश्चन मार्क करती हूँ। तो मैं यहाँ पे पहले करती हूँ लोड बैलेंस, लोड बैलेंस। तो यहाँ पे देखो लोड बैलेंस के लिए यहाँ पे इंफॉर्मेशन आ चुकी है। तो यहाँ पे ये इंटरफेस का इसने दिखाई दिया, लोड बैलेंस फ्रेम और इस टाइप से ये summary, one line summary per channel group, port channel information, इस तरीके से यहाँ पे शो कर दिया इसने इंफॉर्मेशन। तो हम इस तरीके से हम चेक कर सकते हैं। हम दूसरे अपने स्विच के ऊपर चलते हैं। देखो अब गाइज यहाँ पे देखो, पहले सिर्फ तीन ही, तीन पोर्ट हमारे, सॉरी पहले हमारा सिर्फ एक ही पोर्ट ऐसा था जो कि फॉरवर्डिंग स्टेट में था, बाकी तीन हमारे ब्लॉक हो गए थे, ठीक है। तो यहाँ पे अब सब ग्रीन हो चुके हैं, सब अप हो चुके हैं। तो अब अगेन यहाँ पे चेक करते हैं हमारी इंफॉर्मेशन, शो स्पैनिंग ट्री। तो गाइज यहाँ पे देखो हमारा एक ही यहाँ पे इंटरफेस है, एक ही हमारा पोर्ट है, वो भी फॉरवर्डिंग स्टेट में है, ठीक है। तो ये हमारा सबसे अच्छा फ़ायदा होता है, हम redundancy भी कर पाएंगे, यहाँ पे कोई लूप अक्कर नहीं होगा, ठीक है। तो ये इसका सबसे अच्छा फीचर है। स्पीड हमारी इन्हेंस हो गई इससे, ठीक है। ट्रैफिक मतलब वैसे लॉजिकली हमने एक बनाया है, मतलब लॉजिकली हमने इन चारों लिंक को क्या कर दिया, ग्रुप कर दिया, बट रियलिटी में तो ये चारों लिंक, चारों इंटरफेस से ही ट्रैफिक जाता है। तो यहाँ पे लोड बैलेंस हो गया, स्पीड भी यहाँ पे इन्हेंस होगी, तो ये और कोई लूप भी अक्कर नहीं हुआ, सबसे अच्छी बात यह है। So this is all about guys ether channel. और मैं यहाँ पे आपको मेंशन भी कर देती हूँ, ये हमारा है Etherchannel. ओके, यहाँ पे कलर ही नहीं आया। तो, तो गाइज ये हमारा हुआ etherchannel. So thank you guys.